गाइस ये है iPhone 14 Pro Max, 6 month से ऊपर हो चुके हैं मुझे इसे यूज करते हुए। तो गाइस इसका रिव्यू करने वाला हूं मैं आज की इस वीडियो में। काफी सारी कमियां भी हैं इसमें और अच्छी बातें बहुत सारी हैं, तो सभी बताता हूं आपको। तो सबसे पहले सबसे अच्छी बात मुझे इसमें लगती है इसकी बिल्ड क्वालिटी। काफी बार गिरा है मुझसे, पर ये अभी तक भी बिल्कुल ठीक है। बस आपको बता देता हूँ, ये जो स्टेनलेस स्टील के ऊपर इन्होंने ब्लैक पेंट किया है ये निकल गया है। एक्चुअली गाइस हुआ ये था, ये फोन मैंने रखा हुआ था नीचे मैट के ऊपर और ये जो गेमिंग चेयर है इसमें लगे हुए हैं नीचे टायर्स, तो ये टायर्स में फंस गया था तो थोड़ा सा रब हुआ और उस वजह से इसका पेंट चला गया। तो मतलब बिल्ड क्वालिटी तो अच्छी है, सॉलिड है, पर इसकी जो स्टेनलेस स्टील दे के रखी है ना, इसका पेंट उतर जाता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा अगर आप प्लानिंग कर रहे हो इसके लेने की। पहले भी ये दिक्कत थी हमारे स्टेनलेस स्टील्स वाले iphone में, क्योंकि स्टेनलेस स्टील है तो फिर उसको पेंट जो है ना वो टिकता नहीं है, तो ये एक दिक्कत है। और ये फोन भी IP68 rating के साथ में आता है, तो फिर पानी से और डस्ट से कोई फर्क पड़ता नहीं है इसे। तो इसका छोटा जैसा वाटर टेस्ट तो हमने किया है, पर बड़ी वाला वाटर टेस्ट भी करेंगे स्विमिंग पूल में, तो वो वीडियो भी आपको देखने को मिलेगी। तो गाइस पानी से तो खराब होने वाला है नहीं ये, और पानी अंदर चला भी जाए स्पीकर्स के अंदर तो फिर आप शॉर्टकट जनरेट कर सकते हो वाटर रिजेक्ट का, वैसे भी ठीक हो जाता है अगर पानी अंदर चला जाए तो। तो गाइस ये एक छोटी बात नहीं है, ये काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस देता है। जब आपने कहीं ट्रैकिंग पर जाना या फिर कहीं घूमने जा रहे हो, बारिश लगी एकदम से या फिर फोन आपका पानी में गिर गया, तो फिर टेंशन की बात नहीं है, उठाओ उसको, थोड़ा सा सुखाओ और यूज करो बस। तो गाइस पहली बात तो यही थी, इसकी बिल्ड क्वालिटी सच में काफी अच्छी है। जो बैक साइड में कैमरा लेंस देके रखे हैं इनके ऊपर भी स्क्रैचेस नहीं आते हैं। बस जो फ्रंट साइड है वो सेरेमिक शील्ड है, काफी ज्यादा सॉलिड है, बहुत बार गिरा है मैंने बताया आपको, तो ये टूटी नहीं है। पर एक दिक्कत है, अगर आप टेम्पर्ड ग्लास यूज नहीं करोगे तो स्क्रैच आ जाते हैं बहुत इजीली। टेम्पर्ड ग्लास तो आपको लगाना पड़ेगा इस फोन के ऊपर, स्क्रीन गार्ड भी लगा सकते हो आप कोई भी। तो थोड़ी सी कमियां और बाकी फायदे भी काफी सारे हैं। और इसके बाद भाई इस फोन की Display मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगती है। 2000 ब्राइटनेस नीट्स देके रखे हैं, आउटडोर में यूज करो, कितनी भी सनलाइट हो आपको फिर भी फोन में दिखाई देगा, कोई दिक्कत नहीं आती है। और इसके अलावा जो हमारा पिछला iPhone 13 Pro और Max था वो जल्दी हीट हो जाता था, पर ये फोन जल्दी हीट नहीं होता है। अगर मैं पिछले जनरेशन के साथ में कंपेयर करूं तो जब आप गेमिंग करोगे या फिर कोई भी हैवी टास्क कर रहे हो इस फोन के अंदर, तो ये इजीली हीट नहीं होता है। और हीट ना होने का सबसे बड़ा फायदा पता कहां पर है? आप इस फोन की Battery हेल्थ देखो 100% है। Battery हेल्थ जल्दी कम होने का रीजन होता है हीट, ये फोन उतने जल्दी हीट नहीं होता है, तो Battery हेल्थ भी इसकी जल्दी नहीं गिरेगी। और मैंने कुछ बहुत सारे सेटिंग्स करके रखी हैं और कुछ टिप्स फॉलो करता हूं ताकि मेंटेन रहे 100% Battery. 6 मंथ हो चुके हैं, अभी भी इसकी Battery हेल्थ वो 100% है। और मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग 2-3 मंथ में ही 2-3% iphone की Battery हेल्थ गिरा देते हो, तो थोड़ा सा यूज करने पर भी डिपेंड करता है आप कैसे यूज कर रहे हो। अगर आपको लेटेस्ट वीडियो चाहिए iphone की Battery हेल्थ मेंटेन करने पर तो बताना, मैं अब लेके आ जाऊंगा। तो Battery की बात कर रहा हूँ तो मैं Battery बैकअप भी भाई इसका बहुत ज्यादा अच्छा है, एक दिन तो बड़े आराम से निकाल के ये दे देता है। ये गाइस आप एक वीक का मेरा एवरेज यूज देख सकते हो, 10 आवर से ऊपर है, ऑलमोस्ट 11 our, मतलब गाइस 11 घंटे मतलब लगभग मैं फ़ोन बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ, तब भी 100% बैटरी हेल्थ है। तो सोच सकते हो आप मैंने किस तरह की सेटिंग करके रखी होगी इसमें और कौन कौन सी मैं टिप्स फॉलो कर रहा हूँ ताकि 100% है बैटरी हेल्थ। और यहाँ पर स्टैट्स में आप देख सकते हो मैं गेम्स भी खेलता हूँ जैसे क्लैश ऑफ क्लैंस, तो फिर गेम्स की वजह से तो बैटरी हेल्थ जल्दी कम होती है, तो आप देख सकते हो भाई। तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि इसके ऊपर एक वीडियो लानी ही चाहिए। तो बैटरी बैकअप भी भाई इस फोन का काफी अच्छा है और जो apple का 20 वॉट का चार्जर आता है मतलब ठीक स्पीड में चार्ज कर देते हैं, मतलब मुझे कभी दिक्कत नहीं हुई कि मुझे लगा हो कि फोन स्लो चार्ज हो रहा है। हालांकि देखा जाए तो एंड्रॉयड फोन के मुकाबले लगता है कि कम है, पर फास्ट हो जाता है ये चार्ज, काम चल पड़ता है आराम से। और मैक्स होने की वजह से इसमें बैटरी भी बड़ी है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, जब आप इसे यूज करोगे तो बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस मिलता है। साथ में डायनेमिक आइलैंड भी है, ये भी काफी अच्छा है, पर मैक्स होने की वजह से थोड़ा सा दूर पड़ता है भाई इसको यूज करना ऊपर की तरफ। हालांकि हमें ये फीचर भी मिलता है, हम हाफ स्क्रीन करके भी यूज कर सकते हैं, पर हाँ बड़े फोन होने का फायदा भी है, थोड़ा नुकसान भी है, थोड़ा रीच कम हो जाती है, पर जब आप कंटेंट देखते हो तो बड़ी स्क्रीन में ज्यादा मजा आता है। और स्पीकर्स इसके अल्टीमेट है, मैं आपको सुनाता हूँ आवाज सुना। तो गाइस आउटपुट तो स्पीकर्स की ज़बरदस्त है। तो इन सब के अलावा गाइस अब बात करूँ इस फोन के कैमरा की, पर उससे पहले मैं सॉफ्टवेयर की बात करना चाहता हूँ। अभी ये लेटेस्ट iOS 16.5 पर रन कर रहा है, तो काफ़ी सारे जो बग्स थे, जो ग्लिचेस थे, वो अभी फिक्स हो चुके हैं। वरना पहले तो भाई इतने सारे बग्स थे, एरर्स थे, कभी कैमरा हैंग हो जाता था, कभी फोन हैंग हो जाता, मतलब काफ़ी सारी दिक्कत देता था, पर अब जाके ठीक हुए हैं। अभी बहुत ज़्यादा कम बग्स देखने को मिलेंगे, तो ये भी इंप्रूव कर दिया है apple ने। और अब बात करूँ कैमरा की, तो सबसे बेस्ट भाई इस फोन का कैमरा है वीडियोस के लिए। 4K cinematic 30 FPS पर आप वीडियो बना सकते हो, क्या अमेजिंग क्वालिटी आती है। कभी कभी तो मैं अपनी YouTube videos के लिए DSLR की जगह इससे वीडियो बना देता हूँ, क्योंकि भाई बहुत अच्छी क्वालिटी देता है ये। और बाकी रही बात ब्लॉग्स बनाने की, तो आप अल्ट्रा वाइड कैमरा यूज कर सकते हो, बहुत अच्छा है, लो लाइट में भी अच्छी परफॉर्मेंस दे देता है और इंडोर आउटडोर में भी काफी अच्छे आउटपुट देता है ये कैमरा। इसका वीडियोस के लिए तो बेस्ट है। मतलब गाइस सीधी सी बात करूँ, अगर आप एक वीडियोस के लिए बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो तो फिर आप डायरेक्ट जा सकते हो iPhone 14 Max की तरफ या फिर iPhone 14 Pro की तरफ। और गाइस इसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा दे के रखा है, अगर आप उसका यूज करोगे तो फोटोज तो बहुत ही जबरदस्त आते हैं। ये आप कुछ सैंपल्स देख लो, तो फोटोज भी काफी अच्छे निकाल के दे देता है। हाँ गाइस, पर एक बात तो है, इतना सब कुछ तो देता ही है, पर प्राइस भी इसका काफी ज्यादा है, वो आप देख लेना अपने बजट के अकॉर्डिंग। और गाइस अगर आप अभी प्लान कर रहे हो इस फोन को लेने का और अभी आप 13 यूज कर रहे हो, तो फिर मेरे हिसाब से आप अब स्विच मत करना, आप जब 15 आएगा तो डायरेक्ट 15 ही लेना, तो फिर आपको वहां पर काफी कुछ देखने को मिलेगा नहीं है, क्योंकि मैं लीक्स के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, तो वहां से आपको काफी कुछ पता चल जाएगा। तो गाइस सीधी सी बात करूँ, 6 मंथ होने के बाद भी मुझे ये फोन काफी ज्यादा अच्छा लगता है, बहुत ही ओवरऑल ये बहुत ही अच्छा फोन है। कमी इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। अगर मैं कहूँ जैसे कि इसमें S22 Ultra की तरह जूम देखने को नहीं मिलता है ज्यादा, वो मुझे चाहिए भी नहीं वैसे। और हाँ, अगर apple इस फोन में थोड़ा वेपर चैम्बर जैसी टेक्नोलॉजी दे देता फोन में तो और भी अच्छी बात होती, तब तो भाई सोने पे सुहागा जैसी बात हो जाती, तो फिर तो हमारा फोन बिल्कुल भी हीट नहीं होता और काफी मजा आता। मतलब जब आप गेमिंग करोगे तो ब्राइटनेस ड्रॉप भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। और इन सब के अलावा अगर मैं गेमिंग की बात करूं तो गेमिंग के लिए वन ऑफ the best है, आप गेमिंग के लिए भी इसे ले सकते हो। और गाइस इस फोन में आप दो सिम भी यूज कर सकते हो, एक ई सिम और एक फिजिकल सिम। और 5G भी है ये फोन, तो 5G भी बहुत ही अच्छा चलता है, काफी अच्छी स्पीड हमें देखने को मिल जाती है। तो फ्यूचर प्रूफ फोन है, अगले 4, 5, 6, 7 साल तक आप इजीली इसे यूज कर सकते हो। तो ओवरऑल मैं कहूंगा अगर आप प्लान कर रहे हो 14 Pro Max लेने का तो बेझिझक आप इसे ले सकते हो। और जैसे 15 आने वाला होगा तो मैं अपने वाले को भी सेल करूंगा, तो कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप मुझे INSTAGRAM पर फॉलो कर लेना। तो फिर ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अपने VLOG CHANNEL पर भी आ जाओ, उसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलता हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.